क्या आप किसी के bank account में paytm से पैसा भेजना चाहते हैं या ट्रांसफ़र करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि कैसे paytm से bank account में पैसा कैसे भेज सकते हैं या ट्रांसफ़र कर सकते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप आसानी से कैसे paytm से पैसा ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हो। सो इस वीडियो को पूरा देखिए।
सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में paytm ऐप को ओपन करेंगे। चलिए मैं paytm ओपन करता हूं, आपको भी paytm ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा राइट साइड में टू bank account, आपको यहाँ क्लिक करना है bank account में पैसे भेजने के लिए। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाते हैं, ऊपर में ही आपको यहाँ दिख रहा होगा एंटर bank account details, आपको यहाँ क्लिक करना है bank account में पैसे भेजने के लिए। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ दिख रहा होगा एंटर रिसीवर बैंक डिटेल्स, जिसके पास आप पैसे भेजना चाहते हैं उसका bank account का नंबर को डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर आईएफएससी कोड को डालेंगे जो उसके बैंक का होगा। आपको यहाँ एंटर करना है। चलिए मैं एंटर करने के बाद नीचे प्रोसीड पर क्लिक करता हूँ, आपको भी क्लिक करना है एंटर करने के बाद। तो हमने यहाँ पे डाल दिया है bank account. Bank account को डालने के बाद आपको यहाँ बैंक नेम या आईएफएससी कोड पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाता है select bank or enter IFSC code. जो bank account का आपने नंबर डाला है वो बैंक का नाम क्या है आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से खोज करके आप यहाँ सर्च करेंगे इस तरह से। इस तरह सर्च करने के बाद आप यहाँ सेलेक्ट करते हैं बैंक, तो आपके सामने यहाँ दिख रहा होगा, आपको ब्लर होगा, यहाँ दिख रहा होगा बैंक रिसीवर नेम और बैंक का नाम और अकाउंट नंबर ऑटोमेटिकली यहाँ दिख रहा होगा। सभी चीज़ें फुलफिल हो गए हैं अकाउंट नंबर और बैंक का नाम को सिलेक्ट करने के बाद। इसके बाद आपको यहाँ प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ प्रोसीड पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ दिख रहा होगा, यहाँ कंफर्म करने को कहा जाता है कि ये अकाउंट नंबर और बैंक का नाम, और साथ ही आप यहाँ देख लीजिए जिसके नाम से आप पैसे भेजना चाहते हो सही नाम है या नहीं। इसके बाद आपको यहाँ प्रोसीड पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ क्लिक करते हैं तो यहाँ पर पूछा जाता है कि आप यहाँ पर एंटर करिए अमाउंट कि कितना आप पैसा भेजना चाहते हैं। चलिए मैं सौ रुपये ही भेज कर दिखा देता हूँ। यहाँ पर सौ एंटर करने के बाद आपको कोई मैसेज भेजना है तो आप यहाँ ऐड कर सकते हैं मैसेज को, अन्यथा आपको यहाँ क्या करना है, आपको यहाँ दिख रहा होगा नीचे में पे सिक्योरली सौ रुपये हैं आपका भी आ जाएगा। एक से ज़्यादा bank account आपके पास है तो आप यहाँ क्लिक करने के बाद आप bank account को भी चेंज कर सकते हैं। और चेंज करने के बाद आपको यहाँ पे पर क्लिक करना है, पे सिक्योरली आपका रुपया होगा जितना आप भेज रहे हो आपको यहाँ क्लिक करना है। जब आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ यूपीआई पिन को डालना है जो आपका यूपीआई पिन होगा। चलिए मैं एंटर करता हूँ, आपको भी एंटर करना है।
एंटर करने के बाद आपको यहाँ राइट वाले आइकन पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ दिख रहा होगा हमने यहाँ पर पैसे भेज रहे, यहाँ दिख रहा होगा प्रोसेसिंग पेमेंट और यहाँ दिख रहा होगा सक्सेसफुली पैसे यहाँ पर चला गया है, भेजा गया, आप यहाँ देख सकते हैं, जो कि आपको दिख रहा होगा राइट का एक आइकन लगे और यहाँ दिख रहा होगा रेफरेंस नंबर वगैरह दिख रहा होगा। अगर आप बैलेंस को चेक करना चाहते हैं तो आप यहाँ क्लिक करके बैलेंस को भी आप चेक कर सकते हैं। इस तरह आप आसानी से paytm se bank account me paise transfer कर सकते हैं या भेज सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you so much.